Hello दोस्तों, Aaradhya R A S Academy के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों C E T भर्ती परीक्षा दो हज़ार चौबीस के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार दोस्तों अंतिम प्रहार यानी कि परीक्षा में जाने से पहले आपको ये चीज पढ़नी बहुत जरूरी है। उससे संबंधित आज मैं आपके लिए दोस्तों पुरस्कार एवं सम्मान से संबंधित टॉप पचास प्रश्न है वो लेकर आया हूं। दोस्तों बहुत शानदार प्रश्न है। परीक्षा में अगर कूट भाषा में से प्रश्न पूछा गया तो दोस्तों करीबन चार प्रश्न तो कूट भाषा के ही हो गए, ठीक है, एबीसीडी वाले, और एक दो प्रश्न दोस्तों वैसे देखने को मिल जाएंगे, यानी कि करीबन आपको दो प्रश्न तो पक्का देखने को मिलेंगे इस टॉपिक में से, पुरस्कार एवं सम्मान में से। दोस्तों Aaradhya R A S Academy के यूट्यूब चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। देखिए परीक्षा में जाने से पहले आपको इन प्रश्नों को जरूर देखना है, बहुत शानदार लेवल के प्रश्न है। यहाँ पर देखिए दोस्तों पुरस्कार एवं सम्मान से संबंधित देखिए पहला प्रश्न, वर्ष दो हज़ार चौबीस में किसे लता मंगेशकर दीनानाथ पुरस्कार से सम्मानित किया गया? बताइए किसे लता मंगेशकर दीनानाथ पुरस्कार से सम्मानित किया गया दो हज़ार चौबीस में? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है किसे, तो दोस्तों रणदीप हुड्डा और अमिताभ बच्चन, इन दोनों को दोस्तों ये लता मंगेशकर दीनानाथ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। रणदीप हुड्डा को तो दोस्तों वीर सावरकर जो फिल्म आई थी उनकी उनकी उसके लिए इनको ये पुरस्कार मिला है। और दोस्तों अमिताभ बच्चन को आप सभी को पता है कि इनका योगदान है फिल्मों में काफी ज्यादा, उसकी वजह से इनको मिला है। तो यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सेकंड नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, Nelson Mandela life time achievement पुरस्कार दो हज़ार चौबीस से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? दोस्तों ये Nelson Nelson Mandela life time achievement पुरस्कार है, ये दक्षिण अफ्रीका का पुरस्कार है दोस्तों। और दोस्तों पहले भारतीय कौन है जिनको ये पुरस्कार मिला है अभी हाल ही में? तो दोस्तों उनका नाम है विनोद गनात्रा। विनोद गनात्रा। यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों इनको भी इनको भी फिल्मों में योगदान के लिए ये पुरस्कार मिला है। यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, ये पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय हैं ये, दो नंबर ऑप्शन सही। तीन नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान the order of Druk Gyalpo प्राप्त करने वाले पहले विदेशी प्रमुख कौन बने हैं? बताइए भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान पुरस्कार the order of Druk Gyalpo प्राप्त करने वाले पहले विदेशी प्रमुख है वो है दोस्तों नरेंद्र मोदी। यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, नरेंद्र मोदी। आगे देखिए चार नंबर का प्रश्न है, वर्ष दो हज़ार चौबीस में पहला अंतरराष्ट्रीय पहला राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस कब मनाया गया? बताइए वर्ष दो हज़ार चौबीस में पहला राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस कब मनाया गया? दोस्तों ये मनाया गया कब? तो ये तेईस अगस्त को बनाया गया। यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, तेईस अगस्त को। आगे देखिए पांच नंबर का प्रश्न है, सत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म घोषित किया गया। सत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म घोषित किया गया। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अट्टम को। अट्टम को दोस्तों सत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म घोषित किया गया है अट्टम। यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए सिक्स नंबर का प्रश्न है, सत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों का सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे प्रदान किया जाएगा? बताइए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे प्रदान किया जाएगा? दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है ऋषभ शेट्टी को। ऋषभ शेट्टी को। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए यहाँ पे सत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों यानी कि वर्ष दो हज़ार बाईस की सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म घोषित की गई है। दोस्तों सर्वश्रेष्ठ फिल्म घोषित की गई है वो है गुलमोहर। गुलमोहर को घोषित किया गया है दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये अभी अवार्ड है, ये अभी मिले हैं ये, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखिए आठ नंबर का प्रश्न है, हाल ही में ग्रैमी अवार्ड से सम्मानित कलाकार जाकिर हुसैन किस कला से संबंधित है? बताइए ग्रैमी अवार्ड से सम्मानित कलाकार जाकिर हुसैन किस कला से संबंधित है? दोस्तों ये संबंधित है तबला वादक है ये, ठीक है, तबला बजाते थे। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा तबला वादन से। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए नौ नंबर का प्रश्न है, चौवनवा अंतरराष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया? चौवनवा अंतरराष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया? तो दोस्तों ये आयोजित किया गया कहाँ पर? गोवा में आयोजित किया गया। यहाँ पर दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही, गोवा में। नेक्स्ट दस नंबर का प्रश्न है, चौवनवें भारतीय अंतरराष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में Satyajit Ray life time achievement award किस अभिनेता को दिया गया? चौवनवें भारतीय अंतरराष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में Satyajit Ray life time achievement award है किस अभिनेता को दिया गया? ये दिया गया दोस्तों माइकल डगलस को, माइकल डगलस को। तो यहाँ पर अपना इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। ग्यारह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, चौवनवें भारतीय अंतरराष्ट्रीय फिल्म को गोल्डन पीकॉक पुरस्कार प्रदान किया गया। चौवनवें भारतीय अंतरराष्ट्रीय फिल्म को गोल्डन पीकॉक पुरस्कार प्रदान किया गया। इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों एंडलेस बॉर्डर्स, एंडलेस बॉर्डर्स। तो यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट आगे देखिए बारह नंबर का प्रश्न है, वर्ष दो हज़ार चौबीस के अंतरराष्ट्रीय बुकर पुरस्कार से सम्मानित उपन्यासकार है। बताइए वर्ष दो हज़ार चौबीस के अंतरराष्ट्रीय बुकर पुरस्कार से सम्मानित उपन्यासकार है वो कौन है? तो दोस्तों उनके नाम है जेनी एप्रेनबेक, और माइकल हाफमैन, ये दोनों दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार से सम्मानित उपन्यासकार हैं। यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, एक और दो दोनों इसमें सही है। तेरह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, वर्ष दो हज़ार चौबीस में पद्मश्री से सम्मानित विदेशी नागरिक में कौन शामिल नहीं है? वर्ष दो हज़ार चौबीस में पद्मश्री से सम्मानित विदेशी नागरिकों में कौन शामिल नहीं है? दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें देखिए यंग लियू है, रेजाबान चौधरी है, चार्लोट चोपिन है, लेकिन शिंजो आबे नहीं है। तो यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये पद्मश्री से सम्मानित विदेशी नागरिकों में शामिल नहीं है शिंजो आबे। ठीक है, आगे देखिए यहाँ पे चौदह नंबर का प्रश्न है, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार दो हज़ार तेईस किसे प्रदान किया गया? दोस्तों ये प्रदान किया गया किसे? तो ये सात्विक साईराज को और चिराग शेट्टी को, दोनों को दोस्तों ये मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार दो हज़ार तेईस प्रदान किया गया है। यहाँ पर तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। पंद्रह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, यूनेस्को द्वारा वर्ष दो हज़ार चौबीस का वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। यूनेस्को द्वारा वर्ष दो हज़ार चौबीस का वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम पुरस्कार से सम्मानित किसे किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ये गाजा संकट को कवर करने वाले फिलिस्तीनी पत्रकारों को दोस्तों ये वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम पुरस्कार से सम्मानित किया गया है यूनेस्को द्वारा। गाजा संकट को कवर करने वाले फिलिस्तीनी पत्रकारों को ये पुरस्कार दिया गया है। यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। सोलह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, वर्ष दो हज़ार चौबीस का साहित्य अकादमी फेलोशिप सम्मान प्रदान किया गया है। वर्ष दो हज़ार चौबीस का साहित्य अकादमी फेलोशिप सम्मान प्रदान किया गया है दोस्तों ये किया गया है रस्किन बॉन्ड को। ठीक है, रस्किन बॉन्ड को दोस्तों ये साहित्य अकादमी फेलोशिप सम्मान प्रदान किया गया है। यहाँ पर एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, वर्ष दो हज़ार चौबीस का लता दीनानाथ अवार्ड दूसरा किसे प्रदान किया गया? बताइए दूसरा किसे प्रदान किया गया? पहला तो मैंने आपको बताया था, पहला और दूसरा दोनों ही बताए थे दोस्तों। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें दोस्तों अमिताभ बच्चन। ठीक है, यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, अमिताभ बच्चन। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे आ, बाकी रण, दोस्त पहला कौन सा था? रणदीप हुड्डा को। ठीक है, आगे देखिए, पहला वैश्विक असमानता अनुसंधान पुरस्कार किन्हें प्रदान किया गया? पहला वैश्विक असमानता अनुसंधान पुरस्कार किन्हें प्रदान किया गया? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है बीना अग्रवाल और जेम्स बॉयस को। इन दोनों को दोस्तों ये पहला वैश्विक असमानता अनुसंधान पुरस्कार प्रदान किया गया है। यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ए और बी दोनों। उन्नीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, हाल ही में ग्रेमी अवार्ड से सम्मानित कलाकार जाकिर हुसैन किस कला से संबंधित है?
बताइए, हाल ही में ग्रैमी अवार्ड से सम्मानित कलाकार जाकिर हुसैन किस कला से संबंधित हैं? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें तबला वादन से संबंधित है। ये तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, तबला वादन से, अभी बताया था मैंने आपको ये। आगे देखिए, दादा साहेब फाल्के इंटरनेशनल अवार्ड दो हज़ार चौबीस के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? बताइए कौन सा कथन सत्य नहीं है वो अपने को यहाँ पर बताना है। दोस्तों देखिए, बेस्ट एक्टर का अवार्ड जवान फिल्म के लिए शाहरुख खान को दिया गया, बिल्कुल सही है। बेस्ट एक्टर का अवार्ड रानी मुखर्जी को film Mrs Chatterjee versus Norway के लिए दिया गया, बिल्कुल सही बात है। आगे देखिए, नेगेटिव रोल में बेस्ट एक्टर का अवार्ड बेबी देओल बेबी देओल को दिया गया, बॉबी देओल को दिया गया, ठीक है, बिल्कुल सही है। वेब सीरीज में बेस्ट एक्टर का अवार्ड मनोज वाजपेयी, ये गलत हो जाएगा दोस्तों। चार नंबर का ऑप्शन अपना इसमें राइट आंसर इसमें हो जाएगा, याद रखना है। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे साहित्य के क्षेत्र में सर्वोच्च ज्ञानपीठ पुरस्कार दो हज़ार तेईस अट्ठावनवां किन साहित्यकारों को प्रदान किया गया? बताइए, सर्वोच्च ज्ञानपीठ पुरस्कार किन साहित्यकारों को प्रदान किया गया? दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें दोस्तों जगत गुरु रामभद्राचार्य और गुलजार को, इन दोनों को दोस्तों ये सर्वोच्च ज्ञानपीठ पुरस्कार दो हज़ार तेईस प्रदान किया गया है। अट्ठावनवां पुरस्कार है दोस्तों ये। यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, दो और तीन दोनों सही है इसमें। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किसे हाल ही में भारत रत्न पुरस्कार नहीं दिया गया? बताइए किसे भारत रत्न पुरस्कार पुरस्कार है वो नहीं दिया गया? देखिए, एम एस स्वामीनाथन को दिया गया, ठीक है, चौधरी चरण सिंह को दिया गया, लाल कृष्ण आडवाणी को दिया गया, वर्गीज कुरियन को नहीं दिया गया। तो यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, वर्गीज कुरियन। तेईस नंबर का प्रश्न है, पच्चीस मई दो हज़ार चौबीस में सत्तरवें फिल्म फेस्टिवल में किस भारतीय फिल्म मेकर की प्रतिष्ठा film all the all we imagine is light को ग्रैंड प्रिक्स अवार्ड से नवाजा गया? पच्चीस मई दो हज़ार चौबीस को सतहत्तरवें फिल्म फेस्टिवल में किस भारतीय फिल्म मेकर की प्रतिष्ठित film all we imagine is light को ग्रैंड प्रिक्स अवार्ड से नवाजा गया? इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें पायल कपाड़िया, पायल कपाड़िया को। यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, श्री अन्न पर बने गीत, श्री अन्न पर बने गीत एम्बेडेंस इन मिलेट्स को संगीत के प्रतिष्ठित ग्रैमी पुरस्कार दो हज़ार तेईस के लिए नामित किया गया है। यह गीत किसने गाया है दोस्तों? ये गीत है ये किसने गाया है? तो ये फाल्गुनी शाह ने गाया है। यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, फाल्गुनी शाह ने। पच्चीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, वर्ष दो हज़ार तेईस का भौतिकी का नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? वर्ष दो हज़ार तेईस का भौतिकी का नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है पियरे एगोस्टिनी, फेरेक क्राउज व एनी एल हुइलियर को संयुक्त रूप से दोस्तों ये भौतिकी का नोबेल पुरस्कार है वो प्रदान किया गया है। एक बार फिर से देख लीजिए दोस्तों, पियरे एगोस्टिनी, फेरेक क्राउच फेरेक क्राउच व एनी एल हुइलियर को संयुक्त रूप से, तो यहाँ पर अपना इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए छब्बीस नंबर का प्रश्न है, वर्ष दो हज़ार चौबीस तक कुल कितने गणमान्यों को भारत रत्न सम्मान प्रदान किया जा चुका है? दोस्तों कितने गणमान्यों को भारत रत्न सम्मान प्रदान किया जा चुका है अभी तक दो हज़ार चौबीस तक? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा तिरपन। तिरपन लोगों को ये पुरस्कार है वो प्रदान किया जा चुका है। दोस्तों वर्ष दो हज़ार चौबीस में पांच व्यक्तियों को भारत रत्न पुरस्कार है वो दिया गया। नंबर एक है दोस्तों लाल कृष्ण आडवाणी, नंबर दो दोस्तों चौधरी चरण सिंह, नंबर तीन पी वी नरसिम्हा राव और नंबर चार दोस्तों एम एस स्वामीनाथन। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, तिरपन लोगों को ये पुरस्कार है वो दिया जा चुका है, ये आपको इसमें याद रखना है। ठीक है, और एक है दोस्तों कर्पूरी ठाकुर है, ठीक है, बिहार की पूर्व समाज सेवी और नेता दिवंगत है कर्पूरी ठाकुर को भी ये पुरस्कार है वो दिया गया है। टोटल पांच व्यक्तियों को दिया गया है। यहाँ पर इसमें चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, इंस्टीट्यूट ऑफ डायरेक्टर्स द्वारा किस भारतीय कंपनी को प्रतिष्ठित गोल्डन पीकॉक अवार्ड प्रदान किया गया है? बताइए, इंस्टीट्यूट ऑफ डायरेक्टर्स द्वारा किस भारतीय कंपनी को प्रतिष्ठित गोल्डन पीकॉक अवार्ड से अवार्ड प्रदान किया गया है? तो वो कंपनी है दोस्तों R C E L, R C E L. तो यहाँ पर चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे के के बिड़ला फाउंडेशन का वर्ष दो हज़ार तेईस का तैंतीसवां सरस्वती सम्मान किसे प्रदान किया गया? तैंतीसवां सरस्वती सम्मान किसे प्रदान किया गया? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों प्रभा वर्मा को। प्रभा वर्मा को ये तैंतीसवां सरस्वती सम्मान प्रदान किया गया है। यहाँ पर दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए उनतीस नंबर का प्रश्न है, वर्ष दो हज़ार तेईस का चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार किस उपलब्धि के लिए प्रदान किया गया? बताइए, वर्ष दो हज़ार तेईस का चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार किस उपलब्धि के लिए प्रदान किया गया? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है कोविड नाइनटीन एम आर एन ए टीके के लिए दोस्तों ये नोबेल पुरस्कार है वो मिला है। तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, वर्ष दो हज़ार तेईस का रसायन विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार किस उपलब्धि के लिए प्रदान किया गया? दोस्तों ये उपलब्धि कौन सी थी जिसके लिए रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार है वो मिला है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है क्वांटम डॉट्स की खोज के लिए ये पुरस्कार है वो मिला है। यहाँ पर तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। इकतीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार प्रदान किया गया है। उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार प्रदान किया गया है। ये किया गया है दोस्तों Rocketry the Nambi effect, Rocketry the Nambi effect. तो यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए बत्तीस नंबर का प्रश्न है, उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों के लिए आ, सही मिलान कीजिए। उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों के लिए सही मिलान है वो कीजिए। दोस्तों यहाँ पर देखिए मिलान करना है। देखिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता है वो कौन है? तो वो है अल्लू अर्जुन। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री कौन है? तो वो है आलिया भट्ट। सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय फिल्म है वो कौन सी है? तो वो है आर आर आर, ठीक है। और सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का नरगिस दत्त पुरस्कार है वो the Kashmir files को मिला है, बिल्कुल सही है। तो ये चारों के चारों है वो दोस्तों बिल्कुल सही है। यहाँ पर इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक दो तीन चार, यानी कि एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए तैतीस नंबर का प्रश्न है, उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार अक्टूबर दो हज़ार तेईस का सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का पुरस्कार प्रदान किया गया है। बताइए उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार अक्टूबर दो हज़ार तेईस का सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म पुरस्कार प्रदान किया गया है। दोस्तों ये प्रदान किया गया है किसे? तो दोस्तों ये आ, सरदार उधम सिंह को ये पुरस्कार मिला है, ठीक है। तो यहाँ पर दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट आगे देखिए, के के बिड़ला फाउंडेशन का वर्ष दो हज़ार तेईस का तैंतीसवां व्यास सम्मान प्रदान किया गया। दोस्तों ये मैंने अभी आपको बताया था, किसे दोस्तों? पुष्पा भारती को, ठीक है, पुष्पा भारती को। यहाँ पर इसमें राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। देखिए इसमें ये चीज आपको याद रखनी है, एक होता है व्यास सम्मान, एक होता है दोस्तों सरस्वती सम्मान। तो सरस्वती सम्मान तो मिला था प्रभा वर्मा को, और व्यास सम्मान मिला है किसको? तो पुष्पा भारती को, ठीक है। तो यहाँ पर अपना एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, वर्ष दो हज़ार तेईस का शांति का नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? शांति का नोबेल पुरस्कार है वो दोस्तों नरगेस मोहम्मदी को ये प्रदान किया गया, नरगेस मोहम्मदी को। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, केंद्रीय साहित्य अकादमी द्वारा वर्ष दो हज़ार तेईस का हिंदी भाषा का पुरस्कार संजीव को उनकी पुस्तक के लिए प्रदान किया गया? बताइए। केंद्रीय साहित्य अकादमी द्वारा वर्ष दो हज़ार तेईस का हिंदी भाषा का पुरस्कार संजीव को उनकी पुस्तक के लिए प्रदान किया गया। दोस्तों उनकी पुस्तक का नाम क्या है? तो उनकी पुस्तक का नाम है मुझे पहचानो। ठीक है, यहाँ पर एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही, मुझे पहचानो। नेक्स्ट आगे देखिए, वर्ष दो हज़ार तेईस में तिरपनवा प्रतिष्ठित दादा साहेब फाल्के सम्मान है किस अभिनेत्री को प्रदान किया गया? तो दोस्तों ये वहीदा रहमान को ये प्रदान किया गया ये पुरस्कार। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, जून दो हज़ार तेईस में घोषित गांधी शांति पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस प्रदान किया गया है। जून दो हज़ार तेईस में घोषित गांधी शांति पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस प्रदान किया गया है। दोस्तों ये प्रदान किया गया है किसे? तो ये दोस्तों गीता प्रेस गोरखपुर को। ठीक है, गांधी शांति पुरस्कार जून दो हज़ार तेईस में ये पुरस्कार प्रदान किया गया है गीता प्रेस गोरखपुर को। तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए यहाँ पे उनचालीस नंबर प्रश्न है, वर्ष दो हज़ार तेईस में बहत्तरवीं मिस यूनिवर्स का खिताब प्रदान किया गया। वर्ष दो हज़ार तेईस में बहत्तरवीं मिस यूनिवर्स का खिताब प्रदान किया गया। ये प्रदान किया गया दोस्तों आ, किसे? तो ये सैनी से पैलासियो को। यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चालीस नंबर प्रश्न इसमें देखिए, छियानवे ऑस्कर अवार्ड मार्च दो हज़ार चौबीस में सर्वाधिक पुरस्कार विजेता फिल्म रही। छियानवें ऑस्कर अवार्ड मार्च दो हज़ार चौबीस में सर्वाधिक पुरस्कार विजेता फिल्म रही, तो वो कौन सी रही? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें ओपेनहाइमर। ओपेनहाइमर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, दादा साहेब फाल्के इंटरनेशनल अवार्ड दो हज़ार चौबीस के लिए सही मिलान कीजिए। दोस्तों एक तरफ श्रेणी है, दूसरी तरफ पुरुष प्राप्त कर पुरस्कार प्राप्त करता है। दोस्तों देखिए जो बेस्ट एक्टर का अवार्ड है वो किसे मिला? तो ये शाहरुख खान को मिला है। ठीक है, बेस्ट एक्ट्रेस का खिताब है वो रानी मुखर्जी को मिला है। बेस्ट नेगेटिव रोल का खिताब है वो दोस्तों बॉबी देओल को मिला है। और बेस्ट दोस्तों क्रिटिक्स अवार्ड है ये दोस्तों विक्की कौशल को मिला है। तो यहाँ पर दो तीन चार एक, ठीक है, यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, पांच फरवरी दो हज़ार चौबीस को प्रदत्त छियासठवें ग्रैमी अवार्ड के लिए किस भारतीय संगीतकारों को पुरस्कृत किया गया? तो दोस्तों वो पुरस्कृत किया गया शंकर महादेवन को और जाकिर हुसैन को, राकेश चौरासिया और गणेश राजगोपालन को, गणेश विनायक राम और जाकिर हुसैन, इन सभी को दोस्तों ये ग्रैमी अवार्ड्स संगीतकारों को मिला है। तो यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, मुंबई में आयोजित हुई वर्ष दो हज़ार चौबीस की इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता की विजेता कौन रही? मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता की विजेता है वो कौन रही? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें क्रिस्टीना पिचकोवा। यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, छियानवें ऑस्कर पुरस्कारों के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो कौन सा कथन इसमें सत्य नहीं है वो अपने को यहाँ पर बताना है। दोस्तों सर्वाधिक पुरस्कार विजेता फिल्म ओपेनहाइमर है, बिल्कुल सही है, ठीक है। सर्वाधिक पुरस्कार विजेता फिल्म ओपेनहाइमर। और दोस्तों सर्वश्रेष्ठ फिल्म कौन सी है? दोस्तों यहाँ पर देखिए पुअर थिंग्स, दोस्तों ये इसमें गलत दे रखा है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों देखिए बी दो, जो दूसरा नंबर का है वो इसमें गलत हो जाएगा। और दोस्तों देखिए इसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता है वो कौन है? तो किलियन मर्फी। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री कौन सी है? तो वो है एम्मा स्टोन। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। ये इसमें याद रखना है, बहुत ही अच्छा प्रश्न आप इसको कह सकते हैं, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे पैंतालीस नंबर प्रश्न है, दिसंबर दो हज़ार तेईस में प्रदान किए गए देश के प्रथम दिव्यांग खेल पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ महिला और पुरुष एथलीट दो हज़ार तेईस में सम्मानित किया गया। तो दोस्तों ये सम्मानित किया गया किसे? तो ये शीतल देवी व सुमित अंतिल को। यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए छियालीस नंबर प्रश्न है, वर्ष दो हज़ार तेईस का इंदिरा गांधी शांति निरस्त्रीकरण और विकास पुरस्कार संयुक्त रूप से किन्हें प्रदान किया गया? वर्ष दो हज़ार तेईस का इंदिरा गांधी शांति निरस्त्रीकरण और विकास पुरस्कार संयुक्त रूप से किन्हें प्रदान किया गया? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है डेनियल बोरेनबोइम और अली अब्बू अवाद। तो यहाँ पर अपना दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे सैतालीस नंबर का प्रश्न है, वर्ष दो हज़ार चौबीस के गोल्डन ग्लोब पुरस्कारों में सर्वाधिक पुरस्कार प्राप्त किए। तो सर्वाधिक पुरस्कार किसे प्राप्त किए, किसने? तो ये ओपेनहाइमर ने। तो यहाँ पर अपना इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ओपेनहाइमर, ठीक है, याद रखना। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे अड़तालीस नंबर का प्रश्न है, सोलह सितंबर दो हज़ार चौबीस को प्रदान किए गए छिहत्तरवें एमी अवार्ड्स का सर्वाधिक पुरस्कार प्राप्त कर प्राप्तकर्ता ड्रामा सीरीज है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है, बताइए, सोलह सितंबर दो हज़ार चौबीस को प्रदान किए गए छिहत्तरवें एमी अवार्ड्स का सर्वाधिक पुरस्कार प्राप्त करता ड्रामा सीरीज है? तो वो है दोस्तों सोगन। तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, सोगन। आगे देखिए यहाँ पे वर्ष दो हज़ार चौबीस के प्रतिष्ठित रमन मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्तकर्ताओं का सही समूह है, सितंबर दो हज़ार चौबीस में घोषित। दोस्तों यहाँ पर देखिए इसमें आ, कर्मा फुटसो भूटान और हयाओ मियाजाकी जापान, फरवीजा फरहान इंडोनेशिया और न्यूगेन थी फ्यूंग ये वियतनाम, ग्रामीण डॉक्टर्स मूवमेंट जापान। तो दोस्तों इन सभी को ये दो हज़ार चौबीस का प्रतिष्ठित रमन मैग्सेसे पुरस्कार है वो प्रदान किया गया है। यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ये सभी, चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए अंतरा राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय दिवस तेईस अगस्त को प्रदान किए गए राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कारों का विज्ञान टीम पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? विज्ञान टीम पुरस्कार प्रदान किया गया तो दोस्तों ये इसरो की चंद्रयान टीम को प्रदान किया गया। यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। तो दोस्तों इसी के साथ मैंने आपको ये पुरस्कार और सम्मान से संबंधित प्रश्न है वो करवाए हैं। और भी दोस्तों खेल और इस खेल से संबंधित भी प्रश्न है वो मैं आपको करवाऊंगा, ठीक है। तो रोजाना आपको मेरे साथ में चलना है और Aaradhya R A S Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।